राजस्तान विदान सभा के प्रक्रिया तता कारे संचालन के विशे सुलेग प्रस्ताव नियम 295 के अंतरगत सूचना मौदे मैं सदन के अध्यान इसोर आकर्सित करना चाहता हूँ कि विदान सभा चेत्र सांगानेर में 1982 से 1925 में के बीच राजस्तान आॉसिंग बोर्ड ने परताब नगर, शोपूर, पिंजरा पॉल गोसाला के पीछे वे आसपास टिबा टोल्टेक शेत्र, कालाबड भाटक शेत्र, तारों की कूंट वे मांसरोर के सहीद आसपास जेडिये के जोन नंबर 4, 5, 6, 8, 9 में क्रसी भूमी को अवाप्त किया गया था इन सो से अधिक कोलोनियों में ग्रैन इर्मान सहकारी समीती द्वारा रजिश्ट्री करवा कर पटे दिये गए जिन में पिच्चान में परतिशत लोग 1909 में से पूर हुए लोन लेकर मकान बनाकर नल बिजनी के कनेक्शन लेकर रह रहे हैं तता ये कोलोनियों पूर्ण विक्सित है इन कोलोनियों की क्रसी भूमी की अवाप्ती वे मुआउजे की कारवाई भी राजस्तान आउसिंग बोड़ द्वारा आज तक पूर्ण नहीं हुई है और अब यहां लाखों लोग निवास कर रहे हैं इन्हें किसी भी इस्तिती में यहां से बेदेकल करना न्यायोचित नहीं होगा तता ये किसी भी आलत में संबव नहीं है आउसिंग बोड़ का मूल उद्देश चे आम जन को आवास उपलब्द करवाना था जो कि पूर्ण हो गया है वर्तमान में सरकार द्वारा प्रसासन सहरों के संग अभियान के नाम पर खूब प्रचार प्रसार किया जा रहा है जबकि आम जन को इन सब को जेडिये, आउसिंग बोड़, नगर निगम में महिनों से धक्के खाने पड़ रहे है अधिकारी इनको टर्का कर टालम टोल करके इनको पटे नहीं दिये जा रहे है करपिया स्वाइशासन मंत्री जी आम जन को एविलम पटे दिलवाकर रात परदान करें अत्या प्रक्रिया उंकारेट संचालन के विसेश उलेक प्रस्ताव नियम 295 के अंतरगत स्वाइशासन मंत्री जी के इस ओर विसेश ध्यान आकरशित करता हूं धन्यवाद